हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है 28 नवंबर और आज आपका Delhi Police कांस्टेबल के फ़र्स्ट शिफ्ट का पेपर समाप्त हो चुका है। फ़र्स्ट शिफ्ट के पेपर में पूछे गए जो रियल प्रश्न पूछे गए थे वो सारे प्रश्न लेकर आया हूँ, तो पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, इसलिए जिनका भी आगे एग्जाम है सभी जने पूरा वीडियो देखेंगे। और जितने भी प्यारे दोस्त वीडियो को देख रहे हो सभी से रिक्वेस्ट करूँगा कि एक साथ लाइक बटन को दबा दो, तो सारे के सारे एक बार लाइक कर देंगे वीडियो को। और जितना हो सके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को सभी दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी ऑन कर लेते हैं तो इससे आपको Delhi Police के हर शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस सबसे पहले देखने को मिलता है, तो ज़रूर सारे सब्सक्राइब करेंगे। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन ही रिपीटेड सवाल है, इस एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुका है। पूछा गया था कि बाला सरस्वती किस शास्त्रीय नृत्य से बिलोंग करते हैं, तो इनका संबंध है भरतनाट्यम से, जो कि एक तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य भी है। तो भरतनाट्यम ऑप्शन में दिया था, आपको करेक्ट कर लेना था। अगला क्वेश्चन आया था कि भारत में पहली बार जो है वो फीफा वर्ल्ड कप में कब शामिल हुआ था। भारत जो है पहली बार फीफा वर्ल्ड कप में 1950 में शामिल हुआ था। एग्जैक्ट यही डेट आपको दिया गया था, ऑप्शन में आपको करेक्ट करना था 1950। अगला क्वेश्चन आया था कि संघीय कार्यपालिका का जो उल्लेख है वो संविधान के किस भाग में दिया गया है। देखिए जो संघीय कार्यपालिका का जो उल्लेख है ना, ये संविधान के भाग पाँच में दिया गया है, तो भाग पाँच वाला जो ऑप्शन था आपको करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि मौर्य शासनकाल में कितना कर लिया जाता था। एग्जैक्ट यही सवाल आपसे पूछा गया था, जिसमें ऑप्शन में दिया था कि कुल उपज का छठा भाग, यानी जितना भी उपज हुआ है उसका जो छठा भाग है वो मौर्य शासन में कर के रूप में वसूला जाता था। तो यहाँ पे छठा भाग जो है वो आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आया था कि समान नागरिक संहिता जो है ये किस आर्टिकल में है, तो ये देखने को मिलता है आर्टिकल 44 में। तो अनुच्छेद 44 आपको ऑप्शन में मेंशन हुआ था, आपको करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन आया था कि अंडर 19 महिला विश्व कप जो है वो पहली बार किसने जीता। तो दोस्तों आपको बता दूं अंडर 19 जो महिला विश्व कप है ये पहली बार भारत देश ने जीता है। ऑप्शन में भारत देश का नाम दिया था, आपको राइट करना था भारत। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि तीस्ता जो नदी है वो कहाँ से निकलती है, ये पूछा गया था। तो देखिए जो चोलुम झील है ना, चोलमू झील, यहाँ से आपकी तीस्ता नदी निकलती है। तो ऑप्शन में इस झील का नाम भी दिया हुआ था, आपको ये वाला जो है करेक्ट करके आना था। अगला क्वेश्चन आया था कि नगद वाली जो मुद्रा है वो कौन कौन सी होती है। अब देखिए नगद वाली मुद्रा बिल भी होती है, सिक्के होते हैं, मुद्रा नोट, ये जो मुद्रा नोट है वो भी इसी में आता है। तो यहाँ पे नगद जो मुद्रा के रूप में जो है वो पैसा है जिसमें सभी बिल, सिक्के और मुद्रा नोट शामिल हैं। मुद्रा को कभी-कभी मुद्रा भी कहा जाता है। मुद्रा का जो उपयोग है वो विनिमय के एक माध्यम के रूप में किया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में या तो बिल होगा या सिक्के होगा या फिर मुद्रा नोट होगा। बताइएगा जिनका भी फ़र्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ है इस वाले क्वेश्चन में ऑप्शन में क्या दिया था। अगर तीनों ही ऑप्शन में होंगे तो ये तीनों ही राइट हैं। अगला क्वेश्चन आया था कि किसने एयर इंडिया का जो है अधिकार है वो प्राप्त कर लिया है। करंट अफेयर का क्वेश्चन था, तो टाटा सन्स ऑप्शन में दिया था जो कि राइट आंसर है। टाटा सन्स ने 27 जनवरी 2022 को एयर इंडिया को अपने नियंत्रण में ले लिया था। ठीक है, एयर इंडिया की जो शुरुआत है ना वो भी टाटा समूह ने ही की थी 1932 में, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आया था कि मौर्य साम्राज्य के समय जो है वो कितना कर लिया जाता था? तो मैंने आपको अभी बताया, जो कुल उपज होता था उसका छठा भाग जो है वो मौर्य साम्राज्य में कर के रूप में वसूला जाता था, जिसमें जो है मौर्य काल में टोटल तीन टाइप के कर लिए जाते थे, हिरण्य, बलि और प्रणय। ये तीन कर जो है वो मौर्य काल के समय लिए जाते थे और कुल उपज का छठवां भाग जो है वो वसूला जाता था। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 36 है वो किससे संबंधित है? तो देखिए भारतीय संविधान का जो आर्टिकल 36 है ना, ये राज्यों के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित है। तो ये आपका ऑप्शन में था, आपको करेक्ट करना था। जो अनुच्छेद 36 है भाग चार में है, जो राज्यों के नीति निर्देशक तत्वों के लिए है। संविधान का जो भाग चार है वो अनुच्छेद छत्तीस से अनुच्छेद इक्यावन तक है, ठीक है। आर्टिकल थर्टी से आर्टिकल फिफ्टी में आता है ये भाग चार। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि किम जो पुस्तक है वो किसकी रचना है? दोस्तों किम जो पुस्तक है ना, ये रुडियार्ड किपलिंग की पुस्तक है। तो रुडियार्ड किपलिंग यहाँ पे आपका राइट आंसर था। एक क्वेश्चन आया था कि गेम चेंजर, ये भी पूछा गया था। बुक एंड ऑथर से हर शिफ्ट में आपके दो तीन क्वेश्चन तो बन रहे हैं। गेम चेंजर जो है ये पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर और कप्तान रह चुके शाहिद अफरीदी की जो है वो पुस्तक है, तो शाहिद अफरीदी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन आया था कि दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है वो किससे संबंधित है, ये पूछा गया था। उसका मॉडल पूछा गया था कि कौन सा मॉडल था वो। तो दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है ये महालनोबिस मॉडल पे थी और दूसरी पंचवर्षीय योजना की जो अवधि थी वो उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ थी, ठीक है। द्वितीय जो पंचवर्षीय योजना है ये महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। इसका मुख्य जो ध्यान देश जो है, जो उद्देश्य था वो था कि ध्यान देश के औद्योगिक विकास पे था, ठीक है। तो इसका उद्देश्य था जो मुख्य वो था औद्योगिक विकास। अगला क्वेश्चन आया था कि जनसंख्या प्रक्षेपण ये आप जो है वो किससे संबंधित है, ये पूछा गया। तो देखिए जनसंख्या जो प्रक्षेपण है ना, ये जनसंख्या का अनुमान या फिर भविष्यवाणी लगाने से संबंधित है। तो एग्जैक्ट ऑप्शन में यही दिया गया था, आपको करेक्ट करना था ये वाला ऑप्शन। वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट करूंगा एक बार फिर से, अगर आप वीडियो यहां तक देख चुके हैं और आपने अभी भी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक बार पॉज करके जितने भी प्यारे दोस्त यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं सारे के सारे एक बार लाइक करेंगे वीडियो को, सभी लाइक बटन दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि आपके सभी दोस्तों की वीडियो पहुँच सके। और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की अगर आप घंटी ऑन कर लेते हैं तो इससे हमारी बहुत हेल्प होती है। ये बिल्कुल फ्री है आपके लिए, तो सभी एक बार सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन आया था कि बाहर निकलने के लिए किस कुंजी का प्रयोग करते हैं हम, ये कंप्यूटर से था। तो इसके लिए हम दोस्तों एस्केप कुंजी या फिर ईएससी दोनों में से कोई भी दबाएंगे तो हम उस चीज़ से बाहर निकल सकते हैं, उस फंक्शन से, ठीक है। जिस भी प्रोग्राम में आप काम कर रहे हो अगर आप एस्केप कुंजी या ईएस दबाओगे तो उससे आप, आप जो है तुरंत बाहर आ जाओगे। तो यहाँ पे ये दोनों ही जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हैं, दोनों में से कोई एक पूछा होगा आपसे। एक क्वेश्चन आया था कि पेपेरा जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो किस राज्य में है। देखिए पेपारा जो वन्यजीव अभ्यारण्य है ना ये केरला में है, तो केरला आपका यहाँ पे ऑप्शन में भी दिया था जो कि आपको करेक्ट करके आना था। एक क्वेश्चन आया था कि भूकंप का कितने डिग्री पर मान नहीं आता है। तो देखिए इसमें ऑप्शन बेस है ये, भूकंप की जो तीव्रता है ना उसको मापने के लिए रिएक्टर पैमाना जो है वो इस्तेमाल होता है। तो ये भी क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, इसकी जो स्केल होती है वो रिएक्टर पैमाना पे मापी जाती है और इस पैमाने पे टू दो या फिर इससे कम तीव्रता वाले भूकंप जो है वो सूक्ष्म भूकंप कहलाते हैं, जो आमतौर पर महसूस ही नहीं होते। तो अगर ऑप्शन में दो या फिर दो से कम का कोई माप दिया होगा तो वो मेरे अकॉर्डिंग बिल्कुल आंसर सही है। और ध्यान रखिएगा कि जो सात या इससे ज़्यादा तीव्रता वाले भूकंप है ना, उसको सामान्य से कहीं ज़्यादा खतरनाक भूकंप की कैटेगरी में माना जाता है, ठीक है। तो हमसे पूछा था कि कितने डिग्री तक मान नहीं आता उसकी रिएक्टर स्केल पे, तो दो या इससे कम अगर डिग्री का जो है ना अगर भूकंप है तो उससे वो स्केल जो है वो उसकी रीडिंग नहीं दिखाता है। तो बाकी बताइएगा कि ऑप्शन में क्या क्या दिया था। एक क्वेश्चन आया था कि ठोस द्रव्य गैस में से किसमें बल जो है वो सबसे कम लगता है। देखिए ठोस द्रव गैस तीनों में से आपसे पूछा है तो तीनों में से आपका जो बल है, गैस है ना, उसमें सबसे कम बल लगेगा, तो गैस आपका राइट आंसर होगा। ठोस द्रव्य और गैस की तुलना में गैस में आकर्षण बल सबसे कम होता है। गैस, गैस के कणों के बीच जो है यो यादृच्छिक गति के कारण गैस में आकर्षण बल कम होता है, ठीक है, और ठोसों में आकर्षण बल सबसे अधिक होता है। तो अगर सबसे अधिक पूछ ले तो आपका ठोस हो जाता, पर हमसे पूछा था सबसे कम तो गैस हो जाएगा, और इनके बीच में आता है द्रव्य। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि आंध्र प्रदेश का एक कोई प्रमुख नृत्य पूछा गया था, तो शास्त्रीय नृत्य तो कुचिपुड़ी है, इसके अलावा भी बहुत सारे नृत्य हैं जैसे कि विलासिनी नाट्यम, आंध्र नाट्यम, भामाकलम, वीरनाट्यम, दप्पू, डपेला, गुल्लू, इस प्रकार से आपकी जितने भी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं ये सारे जो है वो आंध्र प्रदेश के मेनली फोक डांस हैं, जिसमें अगर आपसे शास्त्रीय नृत्य पूछा होगा तब तो आपका कुचिपुड़ी होगा, अगर कोई नृत्य पूछा होगा तो इनमें से कोई एक होगा, बताइएगा जिनको भी याद है ऑप्शन एक बार कंफर्म करेंगे। एक क्वेश्चन आया था उस्ताद अहमद से पूछा गया था, तो सबको पता है ये वास्तुकार थे और उस्ताद अहमद लाहौरी ये ताजमहल के मुख्य वास्तुकार थे, इसलिए ये फेमस है। फारस के रहने वाले उस्ताद अहमद लाहौरी ने ताजमहल को डिजाइन करने के लिए फारसी, इस्लामी और मुगल वास्तुकला का मिश्रण किया था। ताजमहल का निर्माण 1632 से 1648 के बीच में हुआ था। किसने करवाया था? सबको पता है, शाहजहां ने। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि आयुष्मान भारत योजना जो है वो किससे संबंधित है, तो ये दोस्तों पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा है और जो आयुष्मान भारत है इसमें प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना P M J A Y Bharat सरकार की एक फ्लैगशिप योजना है, जिसमें 10 करोड़ से अधिक गरीब और कमजोर लाभार्थी परिवारों को कवरेज प्रदान करने वाली निजी और निजी अस्पतालों से कैशलेस माध्यमिक और तृतीयक देखभाल उपचार प्रदान किया जाता है, जिसमें आपको 5 लाख तक का बीमा कवर प्रोवाइड करवाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि 1540 में युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था, ये भी आसानी क्वेश्चन था, प्रीवियस ईयर में बहुत बार पूछा गया है। इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में। देखिए साल 1540 में कन्नौज के युद्ध में शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच में युद्ध, ये जो है युद्ध लड़ा गया था और यह युद्ध 17 मई 1540 को उत्तर प्रदेश के कन्नौज में हुआ था, ठीक है। और इसमें जो है वो शेरशाह सूरी ने सूरी ने हुमायूं को हरा दिया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन बना था। एग्जैक्ट सवाल जिनको ये वाला याद है एक बार कमेंट करेंगे। बाकी मैं आपको बता देता हूँ इसके बारे में। जो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम है ये उन्नीस सौ छिहत्तर में लागू हुआ था और ये सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर हुआ था और इसे लघु संविधान भी हम कहते हैं। और इसमें संशोधन के तहत जो है वो समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, अखंडता, ये तीन नए शब्द हमने जोड़े। और इसके अंदर एक चीज़ और हुआ था जिसमें दस मौलिक कर्तव्यों को सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर ऐड किया था, वो भी इसी अमेंडमेंट के थ्रू ही ऐड किया गया था। बाद में छियासीवां अमेंडमेंट करके दो हज़ार दो में एक ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य भी जोड़ा गया और रूस से हमने मौलिक कर्तव्य लिए हैं, ठीक है। मौलिक कर्तव्यों से ये अगला क्वेश्चन है कि ये किससे संबंधित है, तो आर्टिकल से पूछा गया था। आर्टिकल 51 ए में ये आपको सारे मिलते हैं और वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर जो मैंने आपको भी बताया है इसमें दस जोड़ा गया और बाद में एक ग्यारहवां भी जोड़ा गया, ठीक है। और ये भाग चार ए में है और ये जो जितने भी वर्णित हैं ये सारे आपको अनुच्छेद इक्यावन ए में मिलते हैं और ये हमने रशिया से बोरो किया है। अगला क्वेश्चन आया था कि 2022 में भारोत्तोलन में सबसे पहले पुरस्कार पाने वाली जो खिलाड़ी है वो कौन थी, तो ये थी मीराबाई चानू। तो मीराबाई चानू ऑप्शन में था, करेक्ट करना था। साल 2022 में भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग में सबसे पहले पुरस्कार पाने वाली एक खिलाड़ी बनी थी और मीराबाई चानू ने 2022 का BBC Indian sports women of the year पुरस्कार भी अपने नाम किया है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन आया था कि सतत विकास किस पंचवर्षीय योजना से संबंधित है। जो सतत विकास है ये आपका बारहवीं जो कि आखिरी पंचवर्षीय योजना भी थी जो कि 2012 से 17 तक चली थी, ये इसी से संबंधित है, ठीक है। और इसका जो लक्ष्य था वो था तेज, अधिक समावेशी और सतत विकास। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था कि सरकारी घाटा कौन सा नहीं होता, तो यहाँ पे ऑप्शन में एक था राजस्व घाटा, जो सॉरी राजस्व व्यय, जो राजस्व व्यय है ना वो सरकारी घाटा के अंदर काउंट नहीं किया था। राजस्व व्यय की जो मुख्य वस्तुएँ हैं वो ब्याज भुगतान, रक्षा सेवाएँ, अनुदान, वेतन और पेंशन के अंतर्गत आती है। अगला क्वेश्चन आया था कि एलपीजी गैस किससे मिलकर बनी होती है, सबने सही किया होगा, ब्यूटेन एवं प्रोपेन दोनों से मिल, जो मिलकर है वो हमारी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो है जिसे हम घरेलू गैस बोलते हैं वो बनी होती है। अगला क्वेश्चन आया था कि शतरंज ओलंपियाड का जो शुभंकर है वो सॉरी शुभारंभ है वो किसने किया था, तो ये किया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। और ये चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड का उद्घाटन हुआ था 28 जुलाई 2022 को चेन्नई के नेहरू इंडो, इंडोर स्टेडियम में हुआ था। किसने किया था? नरेंद्र मोदी ने। अगला क्वेश्चन आया था कि स्टेनलेस स्टील में क्या पाया जाता है। स्टेनलेस स्टील जो है ये लोहा, क्रोमियम और कार्बन तीनों से मिलकर बना होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आया था कि संविधान का जो आर्टिकल 36 है वो किससे संबंधित है, तो ये दोस्तों राज्य की परिभाषा का वर्णन इसमें किया गया है, तो ये आपका राइट आंसर था। एक आया था कि दूसरी पंचवर्षीय योजना, ये कार्यकाल ये मैंने आपको करवाया भी है अभी छप्पन से इकसठ में था और महालनोबिस मॉडल पे ये आधारित था। एक आया था कि जीवन जीने का जो अधिकार है वो किस आर्टिकल में है, तो ये हमें आर्टिकल ट्वेंटी वन में मिलता है, ठीक है। और इसमें अगर अपने ए वाला पार्ट ऐड कर लेते हैं तो हमारा ये ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य बन जाता है। अगला क्वेश्चन आया था कि प्रकाश संश्लेषण से कोई क्वेश्चन था, इसमें आपको क्रम के अनुसार लगाना था, जिनको भी अच्छे से याद है ये वाला क्वेश्चन एक बार कमेंट कर देंगे, ऑप्शन भी कमेंट कर देंगे। एक आया था कि संविधान का जो अनुच्छेद जो आपका अनुच्छेद चौदह है, आर्टिकल फोर्टीन, वो किससे रिलेट करता है, तो ये आपका विधि के समक्ष समानता से संबंधित है, तो ये आपका करेक्ट आंसर था। एक आया था यहाँ पे, इसमें डाउट है बताना, ये वाला पूछा था क्या, तो अगर पूछा होगा तो इसमें आपका मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हुआ था नाइनटीन सिक्स में, तो यहाँ पे उन्नीस सौ छह आपका राइट आंसर था। एक यहाँ पे ऑक्सी ऑक्सीकरण में कौन सी धातु की आवश्यकता होती है ये पूछा गया था। तो देखिए जो आपका इलेक्ट्रोमोटिव श्रृंखला में सबसे आसानी से ऑक्सीकरण से शुरू होने वाली जो कुछ सामान्य धातुओं का क्रम है उसमें lithium, potassium, calcium, sodium, magnesium, aluminium, जस्ता, क्रोमियम, लोहा, कोबाल्ट, निकल, सीसा, हाइड्रोजन, तांबा, पारा, चांदी, प्लेटिनम, सोना, ये सारे आते हैं। तो इनके अंदर ही कोई एक आपको ऑप्शन दिया होगा, बताइएगा एक बार। एक रस्किन बॉन्ड के द्वारा कोई पुस्तक भी पूछी गई थी, दो तो मैंने आपको करवा दी है, एक ये तीसरी बुक भी आई थी, बताना कौन सी थी। तो ये थे सारे आज के फ़र्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन। I hope video आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब के बाद ही वीडियो एंड कीजिएगा। अब मैं मिलूंगा आपसे सेकंड शिफ्ट में। जय हिंद, जय भारत।